सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल study City GK को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज हम करने वाले हैं हरियाणा डिवीजन अकाउंटेंट का previous year का जो पेपर है हरियाणा की HSSC की, वो वाले पेपर में एक और पेपर आपके सामने लेके आए आज। तो दोस्तों ये डेट को हुआ था 24/6/2016 को हुआ था दोस्तों, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों पेपर को बिना किसी देरी के। यहाँ से देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी नदी शिवालिक पर्वत श्रृंखला से नहीं निकलती? तो मैंने आज सुबह की वीडियो में ही भी बताया था इस क्वेश्चन को कि ये जो है शिवालिक पर्वत श्रृंखला से कौन कौन सी नदी निकलती है। सरस्वती निकलती है, घग्गर निकलती है, मारकंडा निकलती है, टांगड़ी निकलती है, लेकिन यमुना नहीं निकलती दोस्तों, ठीक है। यमुना कहाँ से निकलती? उत्तराखंड से निकलती दोस्तों, ध्यान रखना इस चीज़ का। और हमने इस चीज़ को, इस नदियों के चैप्टर को कंप्लीट करवा रखा है डिटेल से। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें उस वीडियो को और अपनी तैयारी को अच्छे से बेहतर बनाए दोस्तों, ठीक है। चलते हैं आगे दोस्तों। आगे है अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुख्यालय किस नगर में स्थापित हुआ है? तो ये बात एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा। देखो अंतर्राष्ट्रीय मतलब एक संसार के अंदर इसकी बात हो रही है, पूरे संसार के अंदर अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का। तो ये गुरुग्राम के अंदर है दोस्तों, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। चलते आगे, खालसा पंथ, खालसा पंथ की स्थापना किस महीने में हुई? ये हुई थी वैशाख, ठीक है। वैसाखी आती है ना दोस्तों, पता है पंजाबियों का त्यौहार है एक प्रकार से वैसाखी, तो ये खालसा पंथ भी पंजाबियों से रिलेटेड है, तो ये वैशाख महीने में हुआ था, ऐसे करके आप याद रख सकते हो इसको। आगे है बॉलीवुड का पहला सुपरस्टार किसे कहा जाता है? पहला सुपरस्टार किसे कहा जाता है ये तो सभी को पता है, ठीक है। और ये बता रखा कुछ और डिटेल इसकी, जिनकी मृत्यु 18/7/2012 को हो गई थी। तो पहले सुपरस्टार राजेश खन्ना है दोस्तों, ठीक है, और इनकी मृत्यु हो गई थी 18/7/2012 को। आगे है राष्ट्रीय राजधानी में कौन सा नगर नहीं है स्थित है? तो कौन सा नगर जो है वो स्थित नहीं है? तो देखो दिल्ली के आसपास गुरुग्राम पड़ता है, ये भी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में आ जाता है। बहादुरगढ़ झज्जर में पड़ता है, ये भी दिल्ली के पास ही है। सोनीपत भी दिल्ली के पास, लेकिन सिरसा बहुत ज़्यादा दूर है दोस्तों। तो जैसे अपना हरियाणा का मैप एक प्रकार से यहाँ दिल्ली पड़ती है, तो इसके आसपास यहाँ पर जाके हिसार है, तो बहुत ज़्यादा लंबा पड़ जाता है, ये इसमें नहीं आता दोस्तों, ठीक है। इस प्रकार से आप याद रखें इसको। आगे है अकबर का मकबरा कहाँ पर है? ये है फतेहपुर सीकरी के अंदर दोस्तों, ठीक है। आगे सोनीपत जिले में खेड़ी गुज्जर गांव में कौन सा तीर्थ है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जामों में पूछा जाता है, सतकुंभा तीर्थ, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। आगे है निम्नलिखित में से कौन सी नदी हरियाणा और उत्तर प्रदेश के मध्य सीमा बनाती है? हरियाणा और उत्तर प्रदेश के मध्य सीमा बनाती है, ये बनाती है दोस्तों यमुना, ठीक है। 320 किलोमीटर की सीमा बनाती है दोस्तों ये, ठीक है।
आगे चलते हैं। आगे है हरियाणा के लोकसभा लोकसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? तो लोकसभा सीटों की जो संख्या है दोस्तों वो है दस, ठीक है। लोकसभा की कितनी है? दस है। राज्यसभा की पूछी जाए आपसे, क्योंकि ये पूछी जाती हैं, राज्यसभा की है पाँच, और विधानसभा की जो है वो दोस्तों आपको पता ही है नब्बे सीटें हैं, ठीक है, ध्यान रखें इस चीज़ को। आगे चलते सीपीयू का कार्य निष्पादन प्राय मापा जाता है। सीपीयू का जो कार्य है वो किस में मापा जाता है? वो मापा जाता है एम आई पी एस, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है कुरुक्षेत्र जिले में चीनी मिल किस स्थान पर है? कुरुक्षेत्र के अंदर जो चीनी मिल है दोस्तों वो किस स्थान पर है? वो है शाहबाद में, ठीक है, और इसका नाम भी है शाहबाद शुगर मिल या चीनी मिल, ठीक है। इसकी स्थापना कई बार पूछी जाती है, उन्नीस सौ चौरासी से पिचासी में हुई थी दोस्तों, ठीक है, चौरासी से पिचासी के अंदर इसकी स्थापना हुई थी, ये बात आप ध्यान रखें, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है सारे भारत के शिल्पी व कलाकार हरियाणा के किस मेले में भाग लेते हैं? ये लेते हैं दोस्तों सूरजकुंड क्राफ्ट मेला के अंदर, फरवरी में लगता है और कहाँ पर लगता है? ये फरीदाबाद के अंदर लगता है दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखें इस चीज़ का। आगे है पितरों के श्राद्ध के लिए गया जैसा, गया कहाँ पड़ता है? बिहार के अंदर पड़ता है, तो गया जैसा महत्व रखता है और हरियाणा के अंदर है और पितरों के श्राद्ध के लिए जाना जाता है। तो ये कौन सा ऐसा तीर्थ है जो गया जैसा तीर्थ है? तो गया के जैसा तीर्थ है पेहोवा तीर्थ, जो कि कुरुक्षेत्र के अंदर पड़ता है दोस्तों। हरियाणवी मुहावरा, हरियाणवी मुहावरे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों और काफ़ी पूछे भी जाते हैं। इसमें एक मुहावरा पूछा गया आपका, चिलम भरना। हरियाणवी मुहावरा दोस्तों, चिलम भरने का मतलब क्या है? इसका मतलब है खुशमाद करना, ठीक है, खुशामद करना, ठीक है दोस्तों। आगे है हड़प्पा संस्कृति से संबंधित राखीगढ़ी किस जिले में? तो दो नाम जरूर याद रखने हैं। राखीगढ़ी तो जो पड़ता है वो दोस्तों वो पड़ता है हिसार के अंदर, बनावली पड़ता है फतेहाबाद के अंदर, ये याद रखें। राखीगढ़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बनावली भी, ठीक है। आगे सार्वजनिक रक्तदाता जो सभी को खून दे सकता है, ऐसा कौन सा समूह है? वह है ओ, ठीक है, ओ समूह जो है वो सभी को खून दे सकता है। आगे है भारत के राष्ट्रीय पशु का नाम बताइए। जो भारत का राष्ट्रीय पशु है वो है बाघ, ठीक है दोस्तों, बाघ है भारत का राष्ट्रीय पशु। आगे है धुलाई वाला सोडा, धुलाई का जो सोडा है उसका आम नाम क्या है? एक प्रकार से उसका नाम है दोस्तों सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट। और खाने का जो सोडा है उसका नाम है दोस्तों सोडियम बाइकार्बोनेट, ये ध्यान रखें।
मैंने एक ट्रिक भी बताई थी, खाना खाने के बाद हम किसी के घर खाना गए, खाने के लिए गए और वापस आएंगे तो उसको क्या करके आएंगे, बाय करके आएंगे, बाय बाय, ठीक है। तो इससे आप ध्यान रखें। तो इन दोनों का नाम कन्फ्यूजन रहता है, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट। तो बाई कब करते हैं, जब खाने का सोडा आ जाए, और धुलाई का सोडा सिर्फ कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे संस्कृत ग्रंथ, एक संस्कृत ग्रंथ है श्री भगत फूल सिंह चरित्रम, इसके लेखक कौन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जामों में ये भी पूछा जाता है। इसके है पंडित विद्यानिधि, ठीक है। काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, काफ़ी रिपीट होते हैं क्वेश्चन अच्छे से इसके अंदर, तो इसीलिए मैं आपको ये पीछे के पेपर करवा रहा हूँ ताकि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिले हर पेपर के अंदर। तो आगे चलते हैं दोस्तों। आगे है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा हरियाणा के किस विश्वविद्यालय की नींव रखी गई थी? तो दोस्तों ये रखी गई थी आपकी कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की नींव रखी गई थी, ठीक है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की नींव रखी गई थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की द्वारा, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है पिंजौर में स्थित गार्डन का क्या नाम है? पिंजौर में स्थित जो गार्डन है दोस्तों उसका नाम है यजवेंद्र गार्डन, ठीक है। आगे है हरियाणा में परंपरागत सिर पर पहने जाने वाली पगड़ी, सिर पर जो पहनी जाती है पगड़ी उसको क्या नाम से जाना जाता है हरियाणा के अंदर? उसको नाम से जाना जाता है खंडवा। आगे चलते हैं। आगे सदा बहने वाली नदी कौन सी है? हरियाणा के अंदर एक ही सदा बहने वाली नदी है और वो है यमुना नदी, ठीक है दोस्तों, यमुना नदी। आगे है प्रशासन के प्रयोजन के लिए भारत को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, खालिस्तान राज्य एवं छह केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है। दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा पुराना हो गया है। ये क्वेश्चन अब के टाइम में कैसे बनेगा? अब के टाइम में आपको पता है 28 तो राज्य हैं भारत के अंदर और 8 क्या है, यूनिटरी टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है। तो दिल्ली हो गए एक तो, तो 7 यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है, 7 हो जाएंगे और 28 इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। ऐसे करके इसको बनाया जा सकता है। आगे चलते हैं। आगे है ओलंपिक 2012, मैंने काफ़ी बार बताया 2012 के और 2010 के ओलंपिक खेल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखें। भारत ने कितने पदक जीते थे? भारत ने पदक जीते थे दोस्तों 6, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है तीज का त्यौहार किस महीने में आता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा भी जाता है। ये सावन के महीने में आता है दोस्तों, ठीक है, सावन के महीने में आता है। धारूहेड़ा, ठीक है, औद्योगिक क्षेत्र किस राजमार्ग पर स्थित है? ये दोस्तों धारूहेड़ा पड़ता है आपका दिल रेवाड़ी के अंदर, ठीक है, रेवाड़ी के अंदर पड़ता है। और उद्योग की जो वीडियो बना रखी है हमने डिटेल वाली, उसके अंदर आपको पता लग जाएगा, वहाँ पर काफ़ी कारखाने भी हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए इसको औद्योगिक क्षेत्र कहा गया है धारूहेड़ा को। और ये पड़ता है दिल्ली जयपुर राष्ट्रीय राजमार्ग पर, ठीक है दोस्तों।
आगे चलते हैं। आगे है भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले लोकसभा अध्यक्ष रह चुके वो व्यक्ति कौन थे? ठीक है, वो व्यक्ति थे दोस्तों एन संजीव रेड्डी। ठीक है, एन संजीव रेड्डी जो थे वो लोकसभा के अध्यक्ष भी रह चुके थे पहले, राष्ट्रपति बनने से पहले। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। काला तितर, काला तितर जो पर्यटक स्थल है दोस्तों वो कहाँ है? वो दोस्तों पड़ता है हिसार के अंदर। ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। आगे चलते हैं। आगे है शून्यकाल क्या है? दोस्तों शून्यकाल वो होता है, लोकसभा के अंदर होता है, विधानसभा के अंदर भी होता है। ये क्या होता है शून्यकाल के अंदर क्या होता है, ये दोपहर का टाइम होता है एक प्रकार से, बीच का टाइम। ठीक है, लगभग बारह बजे का टाइम होता है। उससे पहले भी सभा चलती है एक प्रकार से, और फिर एक बीच में गैप आता है और फिर उसके बाद भी सभा चलती है। तो ये जो बीच वाला टाइम है ना दोस्तों, इसके अंदर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण विषय उठाए जाते हैं शून्यकाल के अंदर। तो इसी पे इस क्वेश्चन को पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन क्या है, जब सर्वाधिक महत्व के विषयों को उठाया जाता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसी को बोलते हैं दोस्तों शून्यकाल। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे है कडुला आभूषण। ठीक है, कडुला आभूषण महिलाएं किस अंग में पहनती? कडुला जो पहना जाता है दोस्तों वो बाजू के अंदर पहना जाता है कडुला। ठीक है, आगे है हिंदुस्तान मशीन टूल्स एच एम टी किस नगर में स्थित है? तो दोस्तों मैंने उद्योग वाली वीडियो के अंदर सब कुछ अच्छे से डिटेल से क्लियर करवाई है, एक एक चीज़ क्लियर करवाई दोस्तों। ये पड़ता है पंचकुला के पिंजौर के अंदर। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो दोस्तों जाके आप ज़रूर देखें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आगे चलते हैं। आगे है घरौंडा नगर किस जिले में स्थित है? घरौंडा है जो दोस्तों वो करनाल के अंदर है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे एक रसायन जिसका प्रयोग पेयजल के शुद्धिकरण में किया जाता है। जो पानी जो होता है उसका शुद्धिकरण, उसको शुद्ध करने के लिए क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। ठीक है, क्लोरीन का। आगे चलते हैं। आगे सबसे बाद में गठित जिला कौन सा है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों थोड़ा सा पहले का क्वेश्चन है। अब जो बाद में जो दिसंबर 2016 में जो जिला बन चुका है अपना हरियाणा का, वो चरखी दादरी सबसे बाद में गठित है। लेकिन आपको चरखी दादरी न देख के ऐसे भी पूछा जा सकता है इस क्वेश्चन को, जरूरी नहीं चरखी दादरी ऑप्शन देख के ही पूछें। तो इनमें से ऐसा पूछा जा रहा है कि इनमें से सबसे बाद में कौन सा गठित है, तो इनमें से सबसे बाद में गठित है दोस्तों पलवल, जो कि 2008 में गठित हुआ था। ठीक है, 2008 में। ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। आगे चलते हैं। आगे हरियाणा में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बीज कहाँ से शुरू हुआ? ठीक है, ये अंबाला छावनी से शुरू हुआ था दोस्तों। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे है समुद्री हवा बहती है। जो समुद्री हवा होती है वो कब बहती है? वो बहती दोस्तों दिन के समय, ठीक है, दिन के समय बहती। मानो यहाँ पर समुद्र है और यहाँ पर मिट्टी है, स्थल है, तो समुद्र की जो हवा है वो दिन में बहती और किस तरफ बहती है? ये बहती इस तरफ, स्थल की तरफ, ठीक है, दिन में बहती और स्थल की तरफ बहती हैं। रात्रि में स्थल से, स्थल से समुद्र की तरफ बहती है दोस्तों, ठीक है, रात्रि के अंदर। तो समुद्री जो हवा है वो बहती है दिन के अंदर, ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। आगे चलते हैं। आगे है बर्मा, जिसको बर्मा को कहा जाता है म्यांमार, अब दूसरा देश है दोस्तों, भारत का पड़ोसी देश है। कब भारत से अलग हुआ? ये भारत में ही था पहले मिक्स, अब कब अलग हुआ ये? ये हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ सैंतीस के बाद ये दूसरा देश बन गया था, पहले भारत में ही मिक्स था। आगे चलते हैं। आगे है कोई धन विधेयक, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय निम्न में से कौन करता है? तो ये काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है, HSSC वालों का ये काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन बन चुका है दोस्तों। ये हर एग्जाम के अंदर आपको लगभग देखने को मिल ही जाता है, एक एग्जाम में नहीं तो दूसरे में तो आपको ये ज़रूर मिलेगा दोस्तों। तो इसका जो निर्णय लेता है दोस्तों वो लेता है लोकसभा अध्यक्ष। तो इस पे भी मैंने काफ़ी डिटेल से वीडियो बनाई हुई है दोस्तों। इसकी आपको सारे जो लोकसभा से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, आज तक जितने भी क्वेश्चन बने, वो सारे क्वेश्चंस की मैंने एक सीरीज करवा दी आपको दोस्तों। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके हमारे चैनल पर और आपको पॉलिटिक का जो पॉलिटिकल साइंस का एक, एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें जाके आप देख सकते हो, आपका एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा लोकसभा से रिलेटेड, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। आगे है पीडीएफ का पूर्ण अर्थ रूप क्या है, ठीक है, पीडीएफ को पूर्ण अर्थ रूप क्या है पीडीएफ का? यह है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है हर वेब पेज के लिए एक अनूठा पता जिसे खालिस्तान कहा जाता है। कोई भी पेज हो उसके लिए एक पता जरूर होता है दोस्तों, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है, जिसको यूआरएल भी बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। यूआरएल पता है ना, यूआरएल, यूआरएल का ही फुल नेम है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। आगे चलते हैं। गेट अस्तित्व में आया, गेट कब अस्तित्व में आया था दोस्तों? ये आया था उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर। आगे है हर आईपी एड्रेस का गठन किया गया है। कोई भी आईपी एड्रेस है उसका जो गठन है वो किस में किया जाता है? वो बत्तीस बिट में किया जाता है दोस्तों, ठीक है। आगे है साकेट और विनसाक्ट, विनसाक उदाहरण है इस सॉफ्टवेयर के। किस सॉफ्टवेयर के उदाहरण है? साकेट और विनसाक, ये है एपीआई के, ठीक है दोस्तों, एपीआई जो सॉफ्टवेयर है उसके उदाहरण है।
आगे चलते हैं, एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम, ठीक है, एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम या एक ईमेल प्रोग्राम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। ठीक है, एक या तो वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम या एक ईमेल प्रोग्राम का जो उदाहरण है वो क्या है, एप्लीकेशन है दोस्तों। ठीक है, एप्लीकेशन। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी फॉन्ट शैली, फॉन्ट शैली नहीं है। फॉन्ट आप समझते हैं ना, अक्सर का डिजाइन को फॉन्ट कहा जाता है। जैसे अब ये डिजाइन है, जैसे बोल्ड करना ये फॉन्ट में आता है, सुपरस्क्रिप्ट नहीं आता फॉन्ट में दोस्तों, सुपर सुपरस्क्रिप्ट नहीं आता। इटैलिक थोड़ा सा टेढ़ा करना, ठीक है, साधारण भी होता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा सुपरस्क्रिप्ट। आगे है हार्ड डिस्क खाली स्थान में एक छोटा कार्यक्रम चलता है जब आप कंप्यूटर आरंभ करते हो, तो ये होता है दोस्तों बूट क्षेत्र। ठीक है, बूट क्षेत्र में ये होता है, बूट क्षेत्र चलता है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है कार्य विश्लेषण खाली स्थान की तैयार तैयारी को शामिल करता है, तो ये करता है कैश। ठीक है, कैश को। आगे चलते हैं, आगे खालिस्तान इंटरनेट उपकरण है जो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइल कॉपी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप समझ रहे हो कि एक खालिस्तान इंटरनेट का उपकरण है दोस्तों, जो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइल कॉपी करने के लिए इस्तेमाल होता है, वो होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे है साधारण कीबोर्ड। ठीक है दोस्तों, कीबोर्ड, साधारण कीबोर्ड व्यवस्था को खालिस्तान लेआउट कहा जाता है। तो किस प्रकार का लेआउट होता है साधारण कीबोर्ड का, वो होता है Q W E R T, Q R T, इस प्रकार का होता है दोस्तों। ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे है निम्नलिखित में से कौन सा एम एस एक्सेल में एक वेद फॉर्मूला नहीं है, जो एम एस एक्सेल के अंदर फॉर्मूला नहीं होता, तो ये ऐसे एवरेज नहीं लिखा जाता दोस्तों, ऐसे लिखा जाता है। तो ये एक वेद फॉर्मूला नहीं है दोस्तों। ठीक है, ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक थी। आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब भी करना आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए और अपनी तैयारी को कंटिन्यू बनाए रखने के लिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।